चलिए आज ढूंढते हैं आपके लिए बेस्ट NDA coaching. चाहे आप इंडिया के किसी भी कोने में हैं, यदि आप इन पॉइंट्स का ध्यान देंगे so you will get the best NDA foundation coaching for you. और अगर आपको लगता है कुछ और ऐड ऑन करना है सो प्लीज़ फील फ्री और नीचे कमेंट आप कर सकते हैं और बता सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़, जब हम जाते हैं किसी एकेडमी में, हमें देखने होते हैं वहाँ के मेंटोर्स। यदि आपकी फैकल्टीज़ यूपीएससी क्वालिफाइड हैं, यदि वो खुद वो एग्ज़ाम दे चुके हैं, तो आपको देखना है कि क्या वो मेंटोर्स आपकी मदद कर पाएंगे या नहीं। The very second point that is important is your infrastructure. जो माहौल आपको मिल रहा है, जो चीज़ें वहाँ आपको मिल रही हैं, वो आपको सपोर्ट कर पाएंगी NDA के लिए या नहीं। आगे बढ़ते हुए you have to see your physical, uh, physical training ground. अगर वहाँ पे ग्राउंड है then that is a good point, because आपका जो रूटीन होता है वो बहुत प्रॉपर होना चाहिए nda foundation के लिए। तो एक होता है training physical ground. Now comes your selection ratio. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि आपको देखना होता है कि वहाँ पे सिलेक्शन रेशो कितना है, बच्चे कितने सेलेक्ट होके जा चुके हैं, उससे पता लगता है कि अकेडमी की सक्सेस। तो आप वो ज़रूर देखिएगा। फिर आप देख सकते हैं कम्युनिकेशन और स्पोकन क्लासेस। ये एक एड ऑन होता है और ये आपकी पर्सनालिटी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस लाता है। सो आपको कम्युनिकेशन और स्पोकन क्लासेस देखना है। और देखेंगे आप हॉस्टल फैसिलिटीज़, ताकि आपको रहने में कोई प्रॉब्लम ना हो। That comes under infrastructure again. Lastly, अगर वहाँ एसएसबी कराई जाती है, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको देखना है अगर वहाँ एसएसबी है तो क्या एसएसबी ग्राउंड है। एसएसबी ग्राउंड के साथ आते हैं हमारे एसएसबी एक्सपर्ट्स, जो कि आपकी पर्सनालिटी पे एज अ होल बहुत बड़ा वाइटल रोल करते हैं एम्प्लॉय। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं मेरी तरफ से जो आपको देखनी होती है when you choose the best coaching for you. अगर आपको लगता है कुछ और ऐड ऑन है तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो। अगर वीडियो अच्छी लगी या इन्फॉर्मेटिव लगी so please give a thumbs up and subscribe to our channel. जय हिंद, थैंक यू।